नमस्कार मैं आपकी हिंदी अथ्यापी का सुदेश चोतरी और आज हम करने जा रहे हैं सात्मी कक्षा की हिंदी की फाठे अपुस्तक वसंत भाग 2 का अध्याई 11 जो की है रहीम दासची के 2 है तो चलिए आज हम पढ़ते हैं रहीम दासची के 2 है तो ये हैं आज के हमारे रहीम के दोहे कही रहीम समपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत विपत्ति कसोती जे कसे तेही साचे मीच देखे रहीम जी क्या कहते हैं कि कही रहीम संपत्ती सगे कि रहीम जी कहते हैं कि अगर आपके पास संपत्ती है पैसा है दोलत है तो सभी आपके अपने यानि आपके सगे बनना चाहते हैं बनत बहुत बहुरीत और आपका अपना बनने के लिए जो लोग हैं वो तरहे तरहे के तरीके अपनाते हैं यानि कोई कुछ कहेगा, कोई आपको अच्छा बताएगा, को किसी भी तरह से वो आपका अपना बनना चाहेगा बिपत्ती कसोटी जे कसे, तेही सांचे मीद, कवी कहते हैं, रहीन दाजी कहते हैं कि बिपत्ती कसोटी जे कसे, कि अगर आप मुश्किल में आ जाते हैं, वो ही मुश्किल का जो समय है, वो ही असली कसोटी होती है, जिस पे आप सच्छे मित्र को जाच सकते हैं, परक सकते हैं यानि कि रहीम दाजी के कहने का भाव है कि सच्चा मित्र वही है जो आपकी विपत्ती के समय आपके काम आता है ना कि वो सगे हैं जो आपके पैसे के लिए आपके साथ रहते हैं यहीं पर आगे रहीम जी कहते हैं जाल परे जल जात वही तजी मीनन को मों रहीमन मच्री नीर की तउन चाडी तिछो रहीम दाजी कहते हैं कि जाल परे जल जात वही कि जैसे ही जाल पानी के अंदर गिरता है तो जो पानी है वो जाल के साथ बहने लग जाता है यानि कि जो पानी है वो मचली का साथ छोड़ देता है और जाल का साथ ले लेता है जाल के साथ बहने लग जाता है तजी मीनन को मू और वो क्या करता है कि जो मीनन यानि की मचली है उसका मू तजी यानि त्याग देता है रहिमन मचली नीर की और रहिंदाजी कहते हैं लेकिन इनसान को कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि समय के साथ वो बदल जाए इनसान को कैसा होना चाहिए मचली जैसा होना चाहिए मचली नीर को तव नचाडित छो कि मचली प्राण छोड़ देती है लेकिन कभी भी पानी का मो नहीं छोड़ पाती यानि कि वो समय के साथ कभी भी नहीं बदलती वो अपने प्रेम को ऐसे ही बनाए रखती है वो प्रेम के बगेर नहीं रह सकती जबकि पानी क्या करता है पानी समय के साथ बदल जाता है यानि पहले वो मचली के साथ होता है लेकिन जैसे ही जाल जो है वो गिरता है पानी पर तो पानी भी क्या होता है जाल के साथ बहने लग जाता है सरवर पीद ने पान कही रहीम परकाज हित संपत्ती संचिह सुजान रहिमदाज जे कहते हैं कि तरवर होते हैं पेड कि तरूवर यानि कि पेड कभी भी अपना फल नहीं खाता सरवर पियत ने पान पियत होता है पीना और पान होता है पानी कि सरवर कभी भी अपना पानी नहीं पीता कही रहीम परकाज हित रहीमदाज जी कहते हैं परकाज दूसरों के लिए जो काम करते हैं हित यानि कि दूसरों के हित के लिए जो काम करते हैं संपत्ती संचिय सुजान जो लोग संपत्ती यानि पैसा और संचिय संचय करना इकठा करना और सुजान सुजान होता है बुद्धिमान या सजन कि सजन व्यक्ति यहां रहीम जी का भाव है कि सजन व्यक्ति हमेशा ही दूसरों के हित के लिए धन का संचय करता है जबकि स्वा या सजन इंसान है वो दूसरों के काम आने के लिए दूसरों की साहिता करने के लिए धनका संचय करता है ठीक उसी प्रकार से पेड़ हमेशा दूसरों के काम आते हैं दूसरों को छायां देते हैं दूसरों को फल खिलाते हैं जबकि अपना फल वो कभी भी खुद नहीं खाते जैसे सरोवर दूसरों की प्यास मिटाता है ठीक इसी प्रकार से सज्जन व्यक्ति भी क्या करता है धन का संचय करता है लेकिन दूसरों के हित के लिए करता है थोते बादर क्वार के जो रहीम गहरात धनी पुरुष निर्धन भए करे पाचली बात अब रहीम दाजी कहते हैं कि थोते बादर क्वार के क्वार आश्विन का महीना होता है सितंबर अक्तूबर का महीना कि जिस तरह से आश्विन के महीने में थोते बादर थोता होता है दि दिखाते हैं कि ऐसे बारिश होगी और वो बहुत गरस्ते भी हैं लेकिन बारिश नहीं होती ठीक है। उन मेरे पास वो था, तो वो समय के साथ निर्दन हो चुका है, लेकिन फिर भी उसकी अकड़ है, यानि कि धनी व्यक्ति की अकड़ है, वो कम नहीं होती, कि उसी परकार से, जो आश्विन मा के जो बादल है, वो सिर्फ दिखावे के होते हैं, जो गरशते रहते हैं, लेकिन वर्षा नहीं करते आगे रहिम दाश जी कहते हैं धर्ती की सी रीत है सीत गहाम में हैं जैसे परेसो सही रहे त्यों रहीम यह दे यहाँ पर रहिम दाश जी जो मनुशे का जो शरीर है उसी की परसंसा करते हुए कहते हैं कि धर्ती की सी रीत है रीत होती है परंपरा यानि एक रिती नियम कि जो धर्ती है उसका उसकी यही नियम है कि सीत गाम ओ में कि वो हर तरह की जो प्रस्तितिया है उनको सहन कर लेती हैं चाहे सर्दी हो चाहे गाम मतलब गर्मी हो धूपो ओ और में यानी बारिष यानि कि जो धर्ती है वो सर्दी गर्मी और बादल वर्षा को भी क्या करती है सहन करती है जैसे परे सो सही रहे कि अगर वो किसी भी तरह किसी कोई भी प्रस्तिती धर्ती पर रहती है तो उसको क्या करती है धर्ती उसे सह लेती है क्यों रहीम यह दे कि जो मानव का जो शरीर है वो भी ठीक धर्ती के जैसे ही है यानि धर्ती के समान है धर्ती के जैसा है क्योंकि मानव शरीर है वो भी क्या करता है हर तरह के तकलीफ को सह लेता है और हिम्मत नहीं हारता इसलिए कवीरदाशी कहते हैं कि जो शरीर है उसकी त वो समाप्त होते हैं और इसके जो शब्दार्थ हैं वो आपको वीडियो में ही मिलेंगे जिसे आपको अपनी जो कोपी है उसमें लिखना है